दक्तर जी, खूर में कोलेस्ट्राल अधिक रहने से सेक्स डाउन होगा? कुछ लोग उनको शेरियर में कुलेस्ट्राल अधिक प्रिश्चत होता है। ये लियल अधिक प्रिश्चत हो तो उससे जरूर तब्यत के में तब्यत पे नुकसान होता है। हेचरियल, हाई डिनिस्ट्री कोलेस्ट्राल होता है, हेचरियल, इस हेचरियल से फाइदा होता है। लेकिन कुलेस्ट्राल, ट्राइग्रेस्ट्रेट्स, ल्डियल, इस प्रकार के कुलेस्ट्राल इस लिपिड प्रफेल्स को एक प्रकार का ये तो फैट कंटेंज होता है। इसके वज़े से जो खून के नस होते हैं, ब्लेंडेसल से, वे तो हाड्र हो जाते हैं, खून के सम्में अंदर के जो वाल्स होते हैं, ये थिक बन जाते हैं। सेक्स में भाग लेने के लिए क्या चाहिए? लिंग खड़ा बना है, लिंग बड़ा बना है, खड़ा रहने, श्ट्रांग रहना है। लिंग खड़ा रहने के लिए क्या चाहिए? लिंग में जब लिंग के प्रहना होती है, जब लिंग के प्रहना होती है, तब लिंग में खूब खून अंदर जाना है। अंदर जाकर करके उसको भड़ा करना है, खड़ा करना है, तब क्या करना है? लानों बुझे जो खून के जो तांतिने के नारियां होती हैं, और डाइलेट होना है, जिनको कुलिस्ट्राल अजिक तोर पर होता है, कुलिस्ट्राल और ट्रेक दिशर सा रेलियल, यह जो खू नेरो बन जाते हैं, नेरो बन जाते हैं, नेरो वेसल से, नसों से, जितना खून लिंग में प्रिवेश्च करना है, जाना है उतना जाएगा नहीं, तब क्या होता है, लिंग धेला पड़ जाता है, धेला, स्ठांग नहीं बरेगा, नहीं कड़ रहेगा, इसे कुलिष्ट्राल अधिकों तो, सेक्स में पूरिश धीला पड़ जाएगा, वो सेक्स नहीं कर पाता है, कुलिष्ट्राल अधिकरने से, थावित के लिए, हाट के सम्वें के प्राब्रस होते हैं, ब्रेन के प्राब्रस होत हैं विसी के अलावा सेक्स के लिए भी आखात होता है सेक्स के लिए भी नुकसान होता है इसलिए जब पुरुशं में लिंग ठीक टोर पस ते खड़ा नहीं होता हु जरूर कोलिष्ट्राल का भी ज्याज करा इसको कलते हैं बुलते ल्यूपीट प्रोफाइल कराना. ल्यूपीट फोफऩाल लिवर अधिक होतो उसमें तो कॉलिस्ट्राइज होतो ट्राइज होतों त्रे द्से सकतों यह एक तरफ हमारे लिवर में कॉलिस्ट्राइज कांठिकत पर होता रहता है उससे उसके अलवा हम अधिक कुलिस्ट्राल बाहर से भी लेंगे तो और अधिक बढ़ेगा सेक्स में हम कमजोर पड़ जाएंगे इसले कुलिस्ट्राल सेक्स का यनमी है कुलिस्ट्रा सेक्स का यनमी है शेत्रू है इसले कुलिस्ट्राल जिनको कुलिस्ट् और कम करने के लिए दवा लेना, ऐसा करने से, तब उनका सेक्स का लाइफ अच्छा होगा. और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाईये.